हेलो स्टूदेंट्स जो लोग MBA के लिए प्लान कर रहे हैं तो उनके लिए वीडियो बना रहा हूं है और थोड़ा सब मेरा भी 15 साल का जो एक्स्पिरियेंस उसको आपके साथ में शेयर करने वान हूं अभी at present I'm working as a guest faculty in different colleges MBA पढ़ा रहा हूं और 15 साल से पढ़ा रहा हूं तो बहुत कुछ देख लिया मैंने main problem placement को लेके बच्चों को आती है college admission ले लेता है दो साल में MBA भी complete हो जाता है कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा था आपके एक PDF है जो मैं आपको शेयर करने वालों आप अगर MBA का प्लान कर रहे हो तो पीडिये बहुत काम आने वाली आपके इसमें आपको free MBA के वीडियो मिल जाएंगे free books मिल जाएंगे तो सारी की सारी बुक्स हर स्टेट का बुक्स मिलेगा आपको आइधर सार राहिस्तान यूपी MP बिहार सबका बुक्स मिलेगा साथ की साथ आप लोगको MBA के वीडियो मिल जाएंगे सारे सब्सक्राइब के वीडियो हैं यूट्यूब के लिंक है वह आपको मिल जाएंगे उसके लाव मैं हर साल आयम अम्दबाद जाता हूं बच्चों को लेकर आज़ा टूर MBA की स्टुडेंट्स जाते हैं वापर उसके अलावा गोवा बिड्ला सिटी वाटर पार्क के प्रिक करेगा यूट्यूब पर लेकी जाएगा यूट्यूब पर सारे के सारे अकांट्स के अकांट्स बेशिक वन, टू, टू, सारी क्लास इसको चाहिए लेस्ट ही तो यहां से कवर और सकता है मैच, स्टेट्स यह सब मिल जाएगा वुक्स मिल जाएगा on the other end इतने साल ह तो कुछ बुक्स भी मैंने लिख दिया बिसिकली मैं पढ़ाता हूँ प्रॉपर तरीके से तो ऐसा राइटर भी मान के चलो मेरे को तो फानेशल डेरिवेटिव का बुक 2011 में लिखा था ऐसे आप लोग का इंटरनेशन फानेशन नारेजिम्ड का बुक है यह बुक लेका था 2010 में तो 78 साल से बुक्स भी लेख रहा हूं में यह क्यूटी का बुक है कॉस्ट अकाउंटी का बुक है यह सारी बुक्स आपको मार्केट में अवलेबल हो जाएंगे चलो यह सब तो ठीक है बट अपना मेन अब्जेक्टिव था में अब्जेक्टिव था देखें दोज वार प्लानिंग फॉर केट और वह आयम का प्लान कर रहे हैं उसके अलावा वह तॉप 20 स्कूल का प्लान कर रहे हैं तो बेटर है कि वह उस साइड में ही जाएं इसको कंसेंट्रेट नहीं करें मैं दोज वार मिडिल क्लास फैमली औ दोज जिनका माइंड इतना वर्क नहीं कर रहा और आयम तक नहीं पहुंच पाते हैं तो उनके लिए विडियो बनाया है यह अधिके नॉर्मली एंबीए कॉलेजिस का जो फी स्रक्चर है वह अरूंड टूलेक्ट तूवलेक्टी मत फी स्रक्चर है एंबीए के कॉलेजिस बोल रहा हूं मैं PGD में बोल रहा हूं PGD में बहुत पोस्ट ग्रेजवेट डिप्लोमा मेनेजमेट वह कॉलेज बोलेगा यह बेस्ट है एंबीए मत करो आप क्योंकि एंबीए में 2 लाख रुपे लेंगे तो वहीं PGD में जाते जाते 6 लाख रुपे लेंगे आपसे 5-6 ल मेहंगा प्रोडेट है वह बेचेंगे तो उनको प्रॉफिट ज्यादा होगा तो आप लोग दिमाग मत लगा ना कॉलेज कितना भी बोले डिप्लोमा नहीं चाहिए और डिग्री मिलेगा आपको MBA से अब देखें आज कल कुछ कॉलेज सारे तो नहीं बोलूँगा बड़ क कुछ कॉलेज ने कुछ कॉंसेट फॉलो करना शुरू कर दिया अगर आप फ्रेशर हैं MBA कंप्लीट हो गया वट आपने कभी कॉर्पेट वर्ल्ड नहीं देखा कभी आपने कोई जॉब नहीं किया कभी आपने कोई इंटरिंशिप नहीं किया तो मान के चलो एड़ टाइम ऑफ जॉब एक फ्रेश्र को एक कंप्णी नहीं रखती है और रखेगा भी ना तो एवरेज प्लेस्मेंट होगा उसका 10,000-12,000 पर में अरे इतना प्लेस्मेंट तो बीकॉप पे मिल जाता है तो फिर मतलब क्या निकला इंब यह करने का इसलिए कुछ कॉलेज ने एक कॉं जैसे आपका college में admission होगा बन मन्त तक आपके उपर बहुत seriously work किया जाएगा आपका personality development पे काम किया जाएगा English communication पे आपका काम किया जाएगा advanced excel आपको सिखाय जाएगा digital marketing आपको सिखाय जाएगा एक महीने तक वो आपको छोड़ते नहीं आठा 10-10 घंटे 12-12 घंटे बठाके रखेंगे आपको और आपका जो way of talking है उसको change कर देंगे आपका dressing sense change कर देंगे कहीं ना कहीं आपको इस तरीके से बना देंगे कि now you are ready for a corporate world आप एक company में जाके job करने के लिए तयार है अब वो क्या करेंगे classes का timing रखेंगे सुबह morning 7-10 7-10 तो उनको class होगा नास तो ले नहीं पड़ेगा और 11 o clock आप office जाएगे और 11 से लेके 6 p.m. तक आप office में रहेंगे it means आपका placement on the spot हो चुक है जिस दिन आपने MBA में admission लिया था ना same day मान लो within one month को आपका पता है students कहते सर एक मैने की क्या जो रहते है आज ही हमको placement अरे भाई आप fresher हो आपको prepare तो करें उसके लिए जब आप prepare हो जाओगे corporate world के लिए तभी तो आपको बेजेगी तो आप package क्या होगा अब देखिए यहाँ कोई package नहीं होता यह मान के चलो it's a internship यहाँ पर आप सीख रहे हैं आप सवजरों में क्या बढ़ों यह मान के चलो 8,000 से 10,000 की बीच मान लो यह आप लोग को मिलेगा on an average अगर 10,000 रुपे भी मिलते हैं आपको और दो साल में आपने 20 months job किया यह बाले से बात कर लो इंटेंशिप आप लगवा रहे हो जितना पैसा मेरे पास आता जाएगा मैं आपको भरता जाओंगा और यह 1,500,000 रुपे मैं आपके पूरे कर लोगा आप कुछ समझ रहे हैं मैं क्या बढ़ों तो अब एक बात बताएं अगर आपने दो साल में 30,000 पर अब जब 20,000 पर पहुच गए हैं MBA complete degree आपके हाथ में अब पता है क्या होगा आपके campus में ICSA bank आती है तो जो आपके friends से blank बैठेंगे उनको पता ही नहीं क्या है पर आपको तो बहुत जबर्जस नॉलेज है तो अगर आपको यह नॉलेज है तो यह मान के चलो आप यहीं बोलेंगे मैंने EU finance में यह किया वो क्या दो साल काम किया आपने वह experience आप सामने वाले के साथ क्या करेंगे शेयर करेंगे वो लेगा ठीक है कितना मिल रहा था 20 वो अगर आप स्टार्टिंग से जॉब कर रहें इंटर्शिप कर रहें तो आपको प्लेस्मेंट में प्रॉब्लम नहीं आती है पैकेज बहुत अच्छा मिल जाते हैं अब यह बाते मैं कर रहा हूं मैं 3.5 बच्चे का केलीवर है वो चार लाख भी लेके जाता है पास लाख उसके अलावा यह तो एक कॉंसेप्ट हो गया जो नॉर्मल कॉंसेप्ट में बता रहा हूं कुछ कॉलेजिस इसके अंदर एक कॉंसेप्ट लिख है जिसको बोलतें MBA और साथ में लगा दिया प्लस अब बच्चे कहते हैं what is this MBA प्लस MBA प्लस में फी स्ट्रक्शर को थोड़ा यहां पर आप लोग को पूरा का पूरा इंवेस्पेंट बैंकर बना जाएगा दोज वा प्लानिंग पर फैनिस अगर MBA में फैनिस ले रहे हो तो उनके लिए सबसे बढ़िया प्रोग्राम है अगर करना चाहें तो बाकी तो यह आपका MBA भी कम्टीट हो गया और यह आपका जॉब भी लग जया सब कुछ ठीक है पर अगर आपको चाहिए कि मिरको स्टेबिलिटी चीए बहुत कमपोटेबल जॉब चीए मिरको ऑपरेशन का जॉब चीए सेल्स का जॉब नहीं की आप समझने में क्या वुरो तो यहां पर चलते हैं यह पूरा का पूरा इंवेस्प को अगरेशन करें यहां कि था लिए यहां पर को यहां पर आपके थ्री लेवल्स टे लेवल वर्न, और मिलेगा अब यह तीनों लेवल कम प्रिदय você जो finance से relate करती है जो companies में finance का work होता है उन companies में placement होता है और इनका जो placement start होता है वो होता है 5 lakh से minimum placement इनका 4.5 से लेके और आगे तक 5 lakh मान के चलो average 5 lakh से इनका placement 10 lakh तक अब समझने में क्या बुल रहा हूँ अब मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ यह सारी की सारी जो companies हैं इनके अंदर यह लोग place करते हैं college का ही एक part मान के चलो जो college ने private companies से type कर रखा है उसके नदर आपका SBA ही आजाएगा SDFC आजाएगा, JP Morgan आजाएगा XS Bank है, Kotec Mahindra, Yes Bank City Bank, देख रहे हैं तो देखें, मैं आप लोग को please एक personal advice करता हूँ आप कहीं से भी MBA करें मैं नहीं कहता है कि आप यहाँ से MBA करें कुछ चीज़ों को ध्यान रखना सबसे पहली चीज उस college से बोलना मेरे को placement आज चाहिए मेरे जिर में पैसा नहीं है मेरे को पैसा parents ने बोलती है आप कमाओ और खुद भरो तो sir मेरे को internship या placement दिलाओ 10-15,000 मेरे को दिलवा दो जिससे की मेरी गाड़ी चलती रहे मतलब मेरी pocket money मैं खुद निकालूँगा मेरी fees मैं खुद भरूँगा पहनी condition है दूसरा fee structure दो लाग से उपर नहीं जाना थी पैसे तो देड़ लाग के अंदर-अंदर हो जाएगा आपका पड़िया additional अगर course आप करते हो तो दो लाग से उपर अगर कोई college आपसे टूल एक से उपर charge कर रहे है तो वो कहीं ना कहीं आपसे waste of money दे रहे है मतलब जो extra पैसा आप दे रहे हो वेस्ट है कोई मतलब नहीं है तीसरा सबसे important concept यह चीज़े तो ध्यान रखना भाया और तीसरा सबसे important concept है कि आप college से पहले ही यह clear कर ले कि मेरे को placement चाहिए और placement मेरे को on the spot चाहिए आप समझे हो में क्या बढ़ो ऐसा नहीं है कि आप wait कर रहे हो placement होगा और कौन guarantee लेता है दो साल पूरे हो जाएंगे और placement नहीं वा तो क्या करेंगा तो यह छोटी-छोटी comfortable विद विद guarantee अब guarantee मैं क्यों दे रहा हूं अरे भाई अगर आप लोगो को सब्जेक्ट में डाउट आता है मेरे पास आउगे आप पढ़े तो दो साल तो आप मेरे पास ही रहोगे और वन मन्त के अंदर आपका कौन बीट करेगा आज ही देख लेंगे ना जो होना है वो आज ही होगा तो वन मन्त में आपके सामने पुरी पिच्चर क्लियर हो जाएगी तो थोड़ा सा देख लो अभी तो टाइम है मेरा नंबर है आपके पास में आप कॉल करो वाट्सअप करो मैं आपको पूरा और डिटेल में बताऊंगा कि इसमें कहां कहां कौन-कौन से लूपोल्स है वो भी अपने डिस्कस करनेंगे ओके बैस्ट आफ लग्ग